इन भिन भिन प्रकार के पात्रों को देख रहे हैं आप क्या आप बता सकते हैं कि इन पात्रों में क्या रखा है आपको लग रहा होगा कि इसमें भिन भिन प्रकार के द्रव हैं है ना परंतु ऐसा नहीं है, इन सभी में एक ही जल है, देखिए परंतु ये भिन्न भिन्न लगते हैं, चुकि जिसमें ये जल रखा है, उसके रंग को परिभाशित करता है अब यू समझेए कि इस पात्र में रखा जल हम हैं, और ये पात्र वो संगती है जिसमें हम रहते हैं हमारी संगती के गुण धर्म, हमें, हमारे व्यक्तित्व को, हमारे संप्रेशन को बहुत प्रभावित करते हैं इसलिए अपनी संगती पर, जिनके साथ रह रहे हैं, उन्हें चुन्ने में सावधानी बरते हैं चुकि जल को अपना पात्र चुन्ने का अधिकार नहीं है किन्तु हमें, अपनी संगती चुन्ने का अधिकार अवश्य है जो वस्त्र हरन करेंगे, उनका प्राण हरन होगा जब-जब किसी की आखे, अनुचिक होता देखना स्विकार करेंगा तब-तब उन आखों को बंद होना होगा यही नियती है, यही प्रारत है और यही है इस महा भारत का कारण और निवारत अधर्म की ओर, धर्म के बढ़ते बानों को रोकने का प्रियास करने वालों को पाणों की शैया पर विश्राम करना होगा जो अधर्म की आज्या पर शीज जुकाएंगे उन्हें स्वयम का शीश कटाना होगा अधर्म को ना किसी का कवच बचा सकता है ना ही किसी की बान, ऐसा कोई रत नहीं जिस पर अधर्म चड़कर अपने लक्ष तक पहाँच सके क्रास लेगी ये धरा उस सधर्मी को भी और अंचा है उसका साथ देने वाले के रत को भी जो एक जूटे वचन के लिए सत्य के चक्र के समक्षा कर खड़ा होगा उससे स्वयम सत्य के चक्र के साथ धसना होगा ये तुम्हारे अपमान का नहीं समस्त स्त्री जाती के अपमान का प्रतिकार है पांचाली संसार को समझना होगा कि कभी किसी स्त्री को प्रतिशोद के लिए नालल का रहे चुकि प्रतिशोद पाकर मन की अगनी शांत नहीं होती अपितु और धधकती है यही है इस महाभारत का संदेश और नियती का उपदेश मन की अपितु और नहीं होगा आपने आपको संभालो मेंटर एक जुद्धा को रोकर विदा नहीं करते हैं हम तुष्यासन का बलिदान जुव्यार्थ नहीं जाने देंगे आगे बढ़ो मित्र, अपने अनुच की अंतिम विदियां पूंद करो तुष्यासन करदे अविदानी सुष्यासन करहा विदिया रहा विदिया तुष्यासन करते हैं प्रेही पेही बखीधी पूर्वेर भिर्यत्रा नाकोण वे पीतर पर्युहू पुभराजना स्वखया वरुनंच दिवंद्रु क्यों कैसे कैसे होने दिया तुमने ये तुम्हारा अनुछ तुम्हारा उत्तरदाइत्व था उसकी रक्षा कैसे ना कर पाय तुम मैं नेत्रहीन हो पुत्र परंतु ऐसा प्रतीत होता है जैसे किसी ने मेरा एक नेत्रचीन लिया है केहते हैं सर्वनाशुत्पन होने पर जो उसे आधा बचा ले पुत्र वो ज्यानी होता है पुत्र मैं अपने निन्यानवे पुत्रों को तो खो चुकी हूं परंतु मैं अपना अंतिम पुत्र नहीं खोना चाहती कर दो बंद कर दो ये महावे नाश्तुर्यूधन और लॉट चलो इसी को तो रहने दो जो हमारा फिंड दान कर सके चलो पुत्र लोट चलो नहीं अब इस युद को रोका नहीं जा सकता मैं इस युद के ऐसे पढ़ावमर पहुँच चुका हूं जहां से इचे लोटना संभब नहीं ये दल-दल यह तो मुझे निगल जाएगा और यह मैं इसे समाप्त कर दूँगा तब यह तो उन पांड़ों कान दोगा और यह तो मेरा नहीं उससे पूरूब कदाचित यह युद नहीं रोक सकता अब यह युद ना मुझे राज्य के लिए लड़ना है और नहीं समराड बनने के लिए यह युद करना है प्रतिकार के लिए जिन पांड़ों ने मेरे निन्यानवे ब्राताओं का वद किया उनके वन्स का समूल नाश करूंगा किस चंतन में डूबे हो युद इस्टियर प्रणिबाद वासुदेव तुमने मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दिया युदिश्टिर मेरा मना शांत है बुद्धी पर जैसे प्रहम की धूर सी जमी है समझ में नहीं आ रहा है वासुदेव कि इस महायुद से हमें क्या प्राप्त होगा आश्चर धर्मराज के मन में ऐसास मंजस वासुदेव मैं आप से निवेदन करता हूँ कि मुझे धर्मराज कह के मत बुकारिये इस धर्मयुद में बिखरे अधर्म की छीटे मुझे पर भी पड़ी है मैं धर्मराज के लाने योके नहीं हो वासुदेव युद्ध में शरीर और सेना के बल से अधिक महत्वपून आत्म बल होता है युदिष्ठिर और इस प्रकार युद्ध के मध्य में समराठ का मन दुर्बल पड़ जाए ये उचित नहीं है तुम ये मत भूलो युदिष्ठिर कि ये महायुद्ध केवल तुम्हारा नहीं है ये सम्पून भारत वर्ष की उस प्रजा का भी है जो न्याय चाहती है जो अधर्म से मुक्ती चाहती है जो तुम्हें हस्तिनापुर का योग ये उत्रादिकारी मानते हैं जो तुम में भारत का योग ये समराठ देखते हैं इस युद्ध में तुम्हें समराठ बनते देखने के लिए अंगिनत सैनिकों ने अपनी आखे बंद कर ली युदिश्टिर और आज भी अंगिनत सैनिक सज्ज हैं अपना बलिदान देने के लिए एक समराठ का कर्तव वे हैं कि वो अपनी सेना अपनी प्रजा का मार्ग दर्शन करे ना कि स्वयम दुविधा में फस जाए किन्तु प्रश्ण ये है कि समराठ के मन में ये प्रश्ण आया क्यों कही समराठ को ऐसा तो नहीं लगता कि उनके प्रिये अनुच महा युद्धा अर्जन पूरे मनो योग के साथ भाग नहीं ले रहे कदाचित इसी लिए अंगराज अब तक युद्ध शेत्र में है अंगराज का वद केवल अर्जुन के हाथों संभव है तदी युद्ध भूमी में अर्जुन अंगराज का वद कर देते हैं तो अवश्ये संभव है युद्ध श्थिर अर्जुन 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 मेरे जीवन परिवर्दन के लिए संखर्च गिया यूकि जब भी मैंने इसा किया तो मैंने रियोगों की आखों में आशा की किरन देगी जिस परिवर्दन के लिए तुम लड़ रहे हो उसके लिए सबसे पूर्व तुम्हें सशक्त होना होगा कर कुछ समझ नहीं पा रहा हूं प्रशाले लगबख अपने सारे प्रिये खो चुका हूँ हमारी अगली पीड़ी जिसके लिए मैंने परिवर्दन का स्वपने देखा था वो तो बचे ही नहीं फिर इस परिवर्दन का क्या लाग तुमने जो जो सहा है मुझे उसका भान है कर्ण परन्तु कुछ नवीन पाने के लिए बलीदान करने ही पड़ते है युद में युद्धा पीरगती प्राप करता है ये भी जानते थे धन की प्रान की अपनों की हानी होती है ये भी तुम जानते थे कर्ण फिर आज ये उद्विगनता क्यों इस समय तुम कौरव सेना के सेना पती हो अंगराज और तुम्हारी सेना को तुम्हारे मनुबल की आवशक्ता है उन्हें एक सशक्त सेना पती चाहिए ना कि एक टूटा हारा योध्धा हम सब को तुम पे विश्वास है कर्ण मुझे तुम पर विश्वास है तुम ही होकर जो ये परिवर्तन ला सकते हो मैंने तुम्हे कितने कश्ट दिये है फिर भी सदा तुमने मेरा साथ दिया मुझे साहस दिया मैंने सदेव परिवर्तन चाहा है उसमें विश्वास रखा है पर आज आज स्वयम को संभाल नहीं भारा हूं मैं स्वयम को संभालो सरसेना पती इस तरह टूटो मत क्योंकि अगर तुम टूटे तो परिवर्तन का वो स्वप्न टूट जाएगा एक आंत जी जी मैं कुछ मत कहो कुंती समय ने मुझे उस मोर पर लाकट भड़ा कर दिया है जिस मोर पर ना तो मेरे पास कुछ कहने के लिए है और ना ही सुनने के लिए तुम्हे समर्ण है समर्ण है तुम्हे वो समय कुंती जब हमारे हस्तनापूर में हर्ष, खुशे, उल्लास और आनंद होता था मुझे दंब होता था कि मेरे कक्ष में सो और तुम्हारे कक्ष में पांच दीपक है परंतु आज आज मेरा ये कक्ष आज मेरा ये कक्ष अंधकार में डूब गया है एक एक करके एक एक करकेस अभागिन माता ने अपने निन्यानवे पुत्र खो दिये है पर मात्मा से सो पुत्रों की माता होने का सो भागिये पाकर भी आज मेरे दोनों हाथ खालिये माता के आँसु तो अपने एक पुत्र के वी योग में सूख जाते है परंतु मैं मैं अब हागिन गंधारी अपने सो पुत्रों के विलाब के लिए अशुरू कहां से लाएगी कुंती कहां से लाएगी अब हागी नहीं है दूदी यह दूर्बाश यह नहीं हमारी असा फलता है इपक का दर्म है जलना यह तो सम्भाने वाले के हाथ में कि वो उस दीपक से प्रकाश करॉता है किया अपने घर को स्वाह कर लेता, किया अपने संतान पर अपना नियंजन खोने के कारण ये युद्ध हुआ है जिसका परियनाम हम माताय मुगत रही है जो पीडा आपकी है जीजी तो वही पीडा मेरी भी है आज आप जिस परिस्थिती में है मैं भी स्वाह उसी परिस्थिती में बंदी हूँ हाई योगों नड़ते थे कौन सी माता प्रस्थन हूँ हाई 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 हाँ आजोर्ट! रोग्जाओ! आजोर्टिक! तो नो रोग्जाओ! आजोर्टिक! राच्मादर! कि आपको इस समय आना पड़ा कुछ शुप शब्रोने बेरे नंको व्याख अखुल करतिया है समझ सकता हूं जिस माता के सारे पुत्रयुद पर हूं उसमाता का मान व्याकुल होना सौभाविक है बात यह नहीं है मैंने दुस अपन देखा है यह साथ दुस अपने तुम बान चुड़ा आगे जा रहे हो अरजुन भी सजा है और तुम दोनों ने बान संधान कर दिया और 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 मैं पीच में आगे किन्तुम तुम दोनों ने बान चौड़ दिया कर क्या हुआ इस अपना टूट गया है जो सव अपना आपने पूरा देखाए ने वसके लिए आप व्याथित क्यों हो रहे हैं मैं व्याथिये तूँ क्योंकि बान किसी का भी हूँ किसी की भी चाहती भेदे पीडा मेरे कुप को ही होनी है संसार की तृष्टी में आपकी कुप पांच बार भरी है या आपका तुर्भाग्य था या मेरा प्रारप्त हमें ऐसे स्विकार्ना होगा राजमाता तुमसे विंती करती हूँ तुमसे विंती करती हूँ क्या ये विंती या परजुन से कर सकती है बताएए विवश्यू परन्तु हम विवश नहीं है पुद्र विवश्यू पर्द में विवश्य करती है चर्दो ये विवश्यू तुमसे ये विवश्यू आदेश के साथ साथ हमारा आदेश में सम्मलिक है पुद्ध छोड़ दो ये युद्ध परिवर्तन के लिए नहीं है पिनाश के लिए समझ लो कि हम अपने पालन पोशन के रेंड का मुल्य मांग रहे हैं दूसे लोट चलो पुद्ध लोट चलता यदि में केवल राधेकरन होता है अब मैं कौरफ सेना का सर सेना पतियों पे तश्री मैं नहीं लोट सकता है मेरा कर्टब वे आपका आदेश ना मानने के लिए बचे विवश कर रहा है मैं नहीं लोट सकता माता मैं मुहरत पे देखा के सब्सक्राइब असत्य नहीं होता है आपका सुपन चूटा है राजमाता परन्तु मेरा वचन नहीं चूटेगा तूरे ओदे होने को है मेरा अर्ग देने का समय हो गया अग्या दीचे प्रनी पात आपके दीचे पताष्रे अवस्माण पाव अश्मास झापके पताष्रे अच्छोनी जापके भी चल्ट चल्ट याई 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 ओम सुध्याय नमाः ओम भागे नमाः ओम तगाय नमाः ओम स्री सवित्रे सुध्यानाराय याई नमाः प्रानाम गुरुदेव प्रानाम गुरुदेव आयो श्मान भाव उत्र आयो श्मान भाव गुरुदेव आप आप यहाँ मैं दुम्हे कुछ इस्मरन कराने आया हू रादेव आयो आयो मुझे इस्मरन है गुरुदे प्रादेव प्रादेव मुझसे कोई कुछ भी मांगे उसे में पूर करूंगा और यह मेरा सोभाग्य होगा जादी मेरे गुरु मुझसे कुछ मांगे आतेश दीजे गुरुदेव मैं तुमसे कुछ मांगने नहीं आया हू पत्र तुम्हे कुछ और इस्मरन कराने आया हू क्या कुरुदेव कि गुरु का श्राब भी आशिर्वाद होता है मुझे उस बात का कोई दुख नहीं कुरुदेव परंदु मुझे दुख है यह पत्र मुझे दुख है और मैं तुम्हे यही इस्मरन कराने आया हू उस भूल का पश्चाताब करने के लिए मैंने तुम्हे विजय धनुष दिया था मेरा श्राब तुम्हारे साथ है और पश्चाताब भी पूर्ण हो समय आ गया है गण उस विजय धनुष को धारन करने का विजय धनुष का आवाहन करो और विजय धनुष को धारन करो जब तक वो विजय धनुष तुम्हारे हाथों में रहे इस संसार में वोई भी शत्रो तुम पर विजय नहीं भापाएगा वोई भी शत्रो वोई भी शत्रो वोई भी शत्रो